सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने भी आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए operator id का आवेदन किया है और आवेदन किए हुए 15 दिन या फिर 1 महीना हो गया है, तो ऐसे में आप स्टेटस कैसे online चेक करेंगे कि आपका operator id अभी तक अप्रूव है या फिर पेंडिंग है। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे हैं। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन में देख रहे हैं, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। यहाँ मैं online से रिलेटेड अपडेट देते रहता हूँ, इसीलिए इसे ज्वाइन ज़रूर करें। और किसी प्रकार का कन्फ्यूजन हो या फिर क्वेश्चन हो तो आप हमारे Facebook Profile को फॉलो करके पूछ सकते हैं। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो आयुष्मान भारत के operator id का स्टेटस चेक करने के लिए आप लोग कोई एक ब्राउज़र को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में लिखना है N H A beneficiary portal, लिख करके सर्च कर लेना है। अब आप लोग के सामने जो है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का फर्स्ट लिंक आ जाता है P M J A Y का, तो इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग के सामने नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का जो है ऑफिशियल पेज खुल जाता है, जिसमें आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे लॉगिन एज में आपको एक बेनिफिशरी एंड दूसरा ऑपरेटर का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप लोगों ने जो operator id लिया है उसका स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पे ऑपरेटर वाले बॉक्स पे टिक करेंगे। उसके बाद नीचे जो यहाँ पे देख रहे हैं साइन अप का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है। अब आप लोग के सामने यूजर मैनेजमेंट का पोर्टल ओपन हो जाता है। यदि आप लोगों ने जो है रजिस्ट्रेशन नहीं करा है operator id के लिए, तो यहाँ से आप लोग operator id के लिए आवेदन कर सकते हैं। और जिन लोगों ने आवेदन कर लिए हैं यानी कि रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं operator id के लिए, यदि उसका स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो नीचे जो देख रहे हैं लॉगिन का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। अब आप लोग लॉगिन पेज पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कैप्चा जिस टाइप का है कैप्चा को फिल करना है एंड उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को फिल करना है यानी कि भरना है। उसके बाद यहाँ पे जो वेरीफाई वाला आइकन देख रहे हैं यानी कि ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। जब आप लोग का मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है तो बाय डिफ़ॉल्ट ऑथेंटिकेशन मोड में आधार ओटीपी जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे सिलेक्ट हो जाता है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड किया जाता है, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर लेना है यानी कि भरना है। उसके बाद जिस टाइप का कैप्चा है कैप्चा को फिल कर लेना है, देन लॉगिन वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो आप लोग के सामने जो है डैशबोर्ड खुल जाता है, जिसमें यहाँ पे आप कॉर्नर में देख सकते हैं कि आप लोग का नेम यहाँ पे रहता है। साथ में यहाँ पे देख सकते हैं आपका प्रोफाइल फ़ोटो में कौन सा फ़ोटो लगा हुआ है, वो फ़ोटो भी देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे नीचे माय रोल में देख सकते हैं कि स्टेटस में जो है आपका operator id अप्रूव किया गया है या पेंडिंग है, वो स्टेटस यहाँ पे बता देता है। तो इस प्रकार से आयुष्मान भारत के operator id का स्टेटस online चेक किया जाता है। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।